नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही बढ़िया से पराठे। अगर इस वीडियो को आपने पराठे की देख लिया ना तो हर बार आप ऐसे ही पराठे बनाएंगे। ये बहुत ही अच्छे लगते हैं। आप चाहे इसे दही के साथ लें या अचार के साथ, और आपने कभी ट्राई नहीं किया होगा। आज हम बनाएंगे पोहा के नमकीन के पराठे। देखिए नमकीन तो हम सुबह शाम लेते ही हैं चाय के साथ, पर आज सोचा उसके ही पराठे बनाते हैं। तो उसके लिए एक बर्तन में आपको डाल देना है दो कप गेहूँ का आटा। इसी के साथ ना इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधा कप सूजी, आप बारीक वाली भी ले सकते हो और मोटी वाली भी। और एक कप भर के ये पोहा का चेवड़ा मैंने ले लिया है। एक चम्मच सफ़ेद तिल डाल देंगे और स्वाद के अनुसार नमक। इसी के साथ आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और एक चौथाई चम्मच जीरा डाल दे। साथ ही साथ ना थोड़े से धनिया के पत्ते भी डाल दें। अब यहाँ पर एक बारीक कटा हुआ प्याज और दो बारीक कटी हरी मिर्ची। अब जितना हो सके ना आटे को इसी से ही गूंद ले। अब देखिए मैंने यहाँ पर पोहा का चेवड़ा इस्तेमाल किया है, पर अगर आपके पास कोई और मिक्स चेवड़ा हो या किसी और का चेवड़ा हो तो आप वो भी ले सकते हैं, मतलब कोई और भी नमकीन ले सकते हैं। बस आटे में डालकर वही मसाले अपने स्वाद के अनुसार डाल दीजिए और प्याज, प्याज से एक अच्छा क्रंच आ जाता है जिससे बहुत ही टेस्टी लगते हैं पराठे। अब थोड़ा-थोड़ा कर कर पानी डालना है और आटा गूंदना है। तो ये जो नमकीन के पराठे हैं ना, इसके लिए आटा ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ही ज़्यादा नरम, मीडियम सॉफ्ट आपको आटा गूंदना है। और सबसे पहले आपको क्या करना है, जब आपने आटे और सूजी के अंदर नमकीन और सारे मसाले प्याज ये सब डाल दिया ना, तो उसी वक्त आपको पानी नहीं डालना है। पहले आपको जितना हो सके उन सभी चीज़ों से आटे को गूंद लेना है, उसके बाद ही थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है और आटा गूंदना है। देखिए आलू के, पनीर के, इन सब के पराठे तो हम खाते ही रहते हैं, पर आप ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा, घर पे बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएंगे। ये एक ऐसी रेसिपी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आटा जो है ना बस इसी तरह से होना चाहिए, एक साथ पानी डालने की गलती बिल्कुल नहीं कीजिएगा, थोड़ा-थोड़ा ही करके डालना है और आटा गूंद लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मीडियम सॉफ्ट आटा गूंद लिया है। थोड़ा सा हम इसके ऊपर तेल लगा लेंगे और इसे अच्छे से मसल लेंगे। तो आटे को इस तरह से मसलने के बाद ना इसे ढककर हम 10 मिनट के लिए रख देंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि रेस्ट इसलिए, रेस्ट क्यों दिया है, तो पर रेस्ट इसीलिए दिया है क्योंकि इसके अंदर हमने सूजी डाली है। तो 10 मिनट काफ़ी, अगर ज़्यादा टाइम है तो 15 से 20 मिनट तक आप रख सकते हैं इसे। मैंने 10 मिनट ही रखा है। 10 मिनट के बाद ढक्कन को हटा लेंगे, आटे को अच्छे से मसल लेंगे, एक छोटी सी लोई निकाल लेंगे। पराठे जिस हिसाब से आपको बनाने हैं, बड़े छोटे उस हिसाब से बस ये लोई बना लीजिए। और तवा गरम पहले ही करने रख दीजिए, क्योंकि ठंडे तवे पर पराठे को डालते हैं ना तो अच्छा नहीं सिकता है वो। बस पराठा हमने तवा गरम करने रख दिया है और ये लोई को चकले के ऊपर रखकर दोनों तरफ सूखा गेहूं का आटा छिड़क लीजिए और बेल लीजिए। तो पराठे ना थोड़े से मोटे ही अच्छे लगते हैं, तो बस इस तरह से कर लीजिएगा और तवे पे डाल देना है। जैसे ये हल्का हल्का सिकना शुरू हो जाए तो आप इस पर तेल भी लगा सकते हैं, घी भी लगा सकते हैं और घर का बनाया हुआ फ्रेश मक्खन भी।
जो आप पराठों पर पसंद करते हैं खाना। तो यहाँ पर मैंने तो तेल का ही इस्तेमाल किया, बस देखिए थोड़ा थोड़ा तेल लगाती जा रही हूँ दोनों तरफ और इसे हमें अच्छे से सेकना है, क्योंकि देखिए पराठे हल्के से मोटे होते हैं रोटी के हिसाब से अगर आप देखने जाए तो इसे आपको अच्छे से सेकना है ताकि ये कहीं से कच्चे ना लगे। देखिए इस तरह से दोनों तरफ से हो जाए ना तब तक आपको सेक लेना है, फिर इसे निकाल लेना है। इसी तरह से हम सारे पराठे बना लेंगे और पराठे की साइज़ आपके ऊपर है, आप इससे बड़े भी बना सकते हैं। मैंने मीडियम साइज़ के ही बनाए हैं और बस थोड़ा सा मोटा रखिएगा, पतला ज़्यादा नहीं कीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया से पराठे सिक रहे हैं और ये सच बता रही इतने टेस्टी लगते हैं ना। ज़रूरी नहीं आप पोहा की नमकीन इस्तेमाल करें, कोई और नमकीन अपनी मनपसंद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तैयार है ये बढ़िया से नमकीन के पराठे दही या अचार के साथ खाएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.